बूंदी लॉकडाउन के दोरान जहां बच्ची स्कूलों में नहीं जा सकते थे, घरों में बैठे बैठे बोरू हो रहे थे उस समय बूंदी के इंदरे विद्ध्या लेके शिक्षा का मित कुमा जो शिक्षा में नवाच्चार के लिए जाने जाते हैं अपनी एक अलग पहचान रखते हैं, ने, शिक्षा के शेतर में गूगल आर्थ के जरीए बच्चों को ऑनलाइन क्लास्रूम में पढ़ाने का नया तरीका इज़ात कर दिया वो सालबर से इस पर काम कर रहे थे, शुरूआत करोना काल में ऑनलाइन क्लास्रे से स्कुल खुला, क्लास्रूम में भी गूगल आर्थ के जरीए पढ़ाई कर वाई वो बताते हैं गूगल आर्थ से पढ़ाई के चोकाने वाले नटीजे सामने आए स्कुल में बच्चे के उपस्तिती तो बढ़ी ही, वो पढ़ाई और सीखने में ज़्यादा रूची लेने लगे उनके टेस्ट में अंक्री बढ़ने लगे, बच्चे खुद गूगल आर्थ पर प्रोजेक्ट बनाने लगे अमित कुमार बताते हैं, गूगल आर्थ का उप्यो किसी पी कक्षा में, किसी बिभाशा में सभी सब्जेक्स को पढ़ाने में हो सकता है इसके ज़र्ये डिजिटल कहानिया बढ़ाई जा सकती है, बच्चे इन कहानियों को आसानी से याद रख सकती है उन्होंने बताया, गूगल आर्थ से पढ़ाई पर बच्चे अधिक चौकस हो जाते हैं, उनकी आदाश्ट रचनात मक्ता सीखने की जिग्यासा बढ़ जाती है ये बच्चों को ग्लास्रूम में पढ़ाई का नया और मज़ित दार अनुबह होता है विद्याले के बच्चों ने भी शिक्षक अमितकुमार द्वारक गूगल आर्थ के माध्यम से पढ़ाई के नई तरीके में खासी रूची दिखाते वेज से पढ़ाई का द्धूस दिल्चस एडवेंशर फुल तरीका बताया है मेरा नाम आयूस पंचारिया है मैं क्लास एड में बगता हूँ जब मुझे अमीज सर्डे लोग डाउं आजब मुझे अमीज सर्डे उगल अड़ के बारे में बताया तब हम घर पे रहते थे और बहुत बोरिंग फील खरते थे जब हमने स्ट्री डिवू देखे तो बहुत अच्छा लगए हूँ लगता है कि हम बाहु पर इया है इसलिए हमें बहुत अच्छा लगा समझ भी आया आपको यह यह गूगल अर्ट के मात्यम से पढ़ाने का तो इसका किस तरह का रिजल्ट आपको मिला अच्छा है यह शिक्षा के शित्र में एक नई पद्धती देता है जिससे आप किसी भी सब्जेट्स को एक्सपरियंस ली और जॉइफुल इंवार्मेंट म कॉलबेटिव ग्रुमें बच्चे को पड़ा सकते हैं बच्चे एक पर बज्यू से और उनको एक ऐसा लुगा होता है कि वह उस जगे पर ही है को मैसेट कर रहे हैं और क्लास का वातरार काफी अच्छा रएता है और बच्चे इस पर इंटर्स लेता हो अगर एक तरह से बो कि किसी भी कोने में बच्छर को इसके मात जामसे में गुबा सकता हूं